दो प्रॉपर्टी हम पढ़ चुके हैं, पहली कंबशन पढ़ी हमने, दूसरी हमने पढ़ी ऑक्सीडेशन, तीसरी property reaction of mat, reaction of ethanol with sodium metal. ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। इंपॉर्टेंट रिएक्शन क्यों बताऊंगा, देखो C H three C H two O H ये है। जब हम इसमें sodium metal डालेंगे तो सोडियम जो है ना इस एच को रिप्लेस करेगा और बनेगा ये C H three C H two O N A plus H two. ये एच टू की वजह से ये इंपॉर्टेंट है। हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो रही है तो इसे हम टेस्ट कर सकते हैं। देखो ethanol react with sodium to form sodium ethoxide. इस compound का नाम क्या है, सोडियम इथॉक्साइड। ये एक अलग क्लास है जो फंक्शनल ग्रुप है, इन्हें हम ईथर्स कहते हैं, ठीक है। ये हम अभी नहीं पढ़ा हमने, ट्वेल्थ क्लास में, इलेवेंथ क्लास में पढ़ेंगे। तो this reaction is used as a test for alcohol. मैं आगे टेस्ट लिखवाऊंगा ना जब अल्कोहल के, तब भी बताऊंगा इसे। तो इस रिएक्शन को ना अल्कोहल के टेस्ट के तौर पे यूज़ करते हैं। क्यों यूज़ करते हैं अल्कोहल के टेस्ट के तौर पे? क्योंकि हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होती है। देखो हाइड्रोजन को हम टेस्ट कर सकते हैं। अब हमसे किसी ने कहा कि भाई ये पर्टिकुलर compound है, चेक करके बताओ ये अल्कोहल है या नहीं है। तो हमने उस compound में सोडियम डाला, सोडियम डालने से उसमें कुछ गैस रिलीज हुई, हाइड्रोजन गैस। बर्निंग मैस्टिक ऊपर लेके आए तो क्या होगा, हाइड्रोजन है पॉप साउंड के साथ बर्न होगी, तो इसका मतलब हमें पता चल गया कि compound सोडियम के साथ रिएक्ट होके अगर हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रही है तो compound क्या होगा, इथेनॉल होगा, तो इस मतलब अल्कोहल होगा। इसीलिए हम इस रिएक्शन को यूज़ करते हैं as a test for alcohol. Next हमारे पास रिएक्शन है dehydration. Dehydration में क्या होता है, dehydration मतलब removal of water, removal of water, water को रिमूव करना है। अब रिमूवल ऑफ वाटर में क्या है हमारे पास, देखो ये है हमारे पास एक अल्कोहल, ठीक है, ठीक, इसे हम ना ऐसे करके लिख लेते हैं, ये OH यहाँ ना लिख के यहाँ लिख लेते हैं, ठीक है, और इसके अंदर हम डाल देते हैं concentrated sulphuric acid, concentrated H two S O four. जब ये concentrated H two S O four डालेंगे ना तो ये एज वर्क करता है एज ए डिहाइड्रेटिंग एजेंट। कैसे काम करेगा ये, डिहाइड्रेटिंग एजेंट की तरह काम करेगा। और यहाँ से क्या होगा, H और OH दोनों मिलके निकल जाएगा। जब ये H और OH मिलके निकल जाएगा तो क्या बन जाएगा, H2O निकल जाएगा। देखो ये H बचा हुआ है, ये carbon, ये H, ये सिंगल बॉन्ड पहले से प्रेजेंट था, ये carbon, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये वाटर निकल गया। अब देखो यहाँ एक इलेक्ट्रॉन फ्री होगा, यहाँ एक इलेक्ट्रॉन फ्री होगा, दोनों इलेक्ट्रॉन कंबाइन होकर क्या बना लेंगे, डबल बॉन्ड, एक और बॉन्ड बना लेंगे। तो ये बन गया क्या, एल्कीन। दो को एक डबल बॉन्ड है ना, इथ ईन।
ethene, क्योंकि वाटर रिमूव हो रहा है इसलिए इसे dehydration रिएक्शन कहते हैं। ये क्या था, इथेनॉल। अगर क्वेश्चन हमारे पास ये आए, मान लो how will you prepare ethene from ethanol, तो बस तुम्हें ये रिएक्शन लिखना है। इथेनॉल था, कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड डालना है, इथीन बनेगा प्लस वाटर। ठीक है, इस रिएक्शन को हम as a test for alcohol use नहीं कर सकते, ये रिएक्शन यूज नहीं होता। जो sodium metal test था इसे हम यूज करते हैं as a test for alcohol, but ये किसकी वजह से, हाइड्रोजन गैस की वजह से, इसे नहीं यूज कर सकते। इस पे क्वेश्चन आया हुआ है बोर्ड एग्जाम में इसी तरह से, how will you prepare ethene from ethanol या फिर प्रिपेयर इथीन फ्रॉम इथेनॉल।